तो कुछ इस तरह उठ रही है पूर्णिया एयरपोर्ट की मांग इन दिनों और दरभंगा मॉडल की तर्ज पर पूर्णिया एयरपोर्ट को चालू कराने की मांग जोर पकड़ रही है और पूर्णिया ही नहीं दिल्ली तक ये मांग उठाई जा रही है। जो सिविल सोसाइटी है, जो इंटेलेक्चुअल वर्ग है, जो प्रबुद्ध वर्ग है, उसने जनता के इस आंदोलन को मूवमेंट का रूप देना शुरू कर दिया है और युवाओं से लेकर के जो भी यहाँ पर लोग हैं वो इकट्ठा हो रहे हैं। पार्टी लाइन से ऊपर उठ कर के पूर्णिया एयरपोर्ट के लिए एक ऐसा माहौल, एक ऐसा क्रांति खड़ी की जा रही है जिसमें कि अब आईएमए भी साथ आ गया, यानी डॉक्टर वर्ग भी। तो हवाई अड्डे के मुद्दे पर अब आईएमए का साथ मिल चुका है। आईएमए के अंतर्गत एक बैठक हुई थी जिसमें एयरपोर्ट ऑफ फॉर पूर्णिया नाम से जो है वो एक मुहिम चलाई गई है, जिसमें कि सामाजिक संगठन के अलावा अब डॉक्टर भी एकजुट हो गए हैं। क्योंकि ये जो सीमांचल का जो पूर्णिया ज़िला है वो मेडिकल हब के रूप में भी जाना जाता है और तमाम बड़े डॉक्टर्स यहाँ मौजूद हैं और गंभीर बीमारियों के इलाज के लिए लोगों को बाहर जाने की ज़रूरत है। इसलिए यहाँ पर जो है पूर्णिया एयरपोर्ट की मांग जो है वो यहाँ पर उठाई जा रही है और ये आवश्यक भी है इस पूरे इलाके के लिए। तो युवाओं का जागना, प्रबुद्ध वर्ग का जागना, बुद्धिजीवियों का जागना, पार्टी लाइन से ऊपर उठ करके ये मांग उठाई जा रही है राजनीति से अलग हट करके। और सिर्फ पूर्णिया ही नहीं बल्कि दिल्ली में प्रेस क्लब ऑफ इंडिया में भी बैठक हुई थी जिसमें कटिहार के सांसद जो है वो भी शामिल हुए थे, जिन्होंने संसद में आवाज़ उठाई थी। और इसको लेकर के अब कहा जा रहा है कि एयरपोर्ट के लिए दिल्ली में भी लोग एकजुट हो गए हैं और लगातार मांग उठ रही है कि दरभंगा मॉडल की तर्ज पर पोटा केबिन से अस्थायी रूप से यहां से हवाई सेवा शुरू किया जाए, क्योंकि सब कुछ यहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार है। सिर्फ जो फोर लेन कनेक्टिविटी की बात है, रोड कनेक्टिविटी की बात है, तो वो बाद में भी हल हो सकता है। और एयरपोर्ट के लिए अहिंसक संघर्ष का आह्वान किया गया है कि इसमें जो है आंदोलन किया जाए। और आपको बता दें कि लगातार जो मांग उठाई जा रही है और सवाल नीतीश कुमार पर भी उठ रहे हैं, मुख्यमंत्री पर भी उठाया जा रहा है। अररिया के सांसद प्रदीप कुमार सिंह ने क्या कहा नीतीश कुमार के बारे में, सुनिए वो।
चाहे पूर्णिया के एयरपोर्ट है, उसमें पंद्रह एकड़ जमीन भारत सरकार ने एयरपोर्ट अथॉरिटी ने मांग किया है। हम खुद ज्योतिरादित्य सिंधिया से मैं मिला हूं माननीय मंत्री जी से, उन्होंने कहा कि बिहार सरकार की जमीन का एनओसी आज दे दे, रास्ते की बात है।
तो एयरपोर्ट आपका जितना जल्दी हो चालू हो जाएगा। परंतु नीतीश जी समाधान करने में नहीं लगे हैं, यह पिकनिक मना रहे हैं।
तो सुना आपने, प्रदीप कुमार सिंह कह रहे हैं कि नीतीश कुमार समाधान नहीं चाहते हैं, पिकनिक मना रहे हैं और ये जनता को यहाँ के बरगला रहे हैं। लेकिन इन राजनीति से अलग हट करके जो है ये मांग उठ रही है। अब चूंकि इसमें युवाओं का जोश दिखाई दे रहा है, तमाम इंटेलेक्चुअल वर्ग इसमें आगे आ रहे हैं, तो निश्चित रूप से एक दबाव बनता हुआ दिखाई दे रहा है पूर्णिया से लेकर के दिल्ली तक। और अब आगे आने वाले दिनों में जो airport फॉर पूर्णिया के लिए जो मुहिम छेड़ी गई है वो आगे आने वाले दिनों में रंग भी दिखा सकता है, क्योंकि करीब करीब यहाँ पर सारा इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार है, बस उड़ान का इंतज़ार है। और दरभंगा मॉडल की तर्ज पर अगर ये शुरुआत हो सकती है तो अभी मौजूदा परिस्थिति बिल्कुल उसके अनुकूल है कि यहाँ पर एक अस्थायी पोटा केबिन का निर्माण करके उड़ान को सुविधा शुरुआत की जा सकती है और बाद में जो भी इसमें सुविधा बढ़ानी है वो बाद में धीरे धीरे बढ़ाई जा सकती है। तो ये बड़ी चीज़ सामने आ रही है कि आम लोग जाग उठे हैं, आम लोग इसको मुहिम बना करके आगे बढ़ रहे हैं और निश्चित रूप से आने वाले दिनों में कामयाबी मिलेगी। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, वीडियो सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए, धन्यवाद।